समाजवादी पाटे, राज्य सम्मेलन के मुख्यतित, इस देश के करोडों, किशानों, मजदूरों, नौजवानों के विश्वास, हम सब के नेता, परमादानी राश्टी अद्यक्ष, स्री अखिलेश यादो जी, आज के चुनाओं की प्रक्रिया संपन कराने वाले समाजवादी चिन्तक, और पार्टी के प्रमुक्राश्टी महासचेव, आदनी प्रोफेसर राम गोपाल जी, मंचा सीन्ज सभी सम्मानित नेतागर्ण, और इस राज्य सम्मेलन में आए हुए प्रतिनित भाईयों, बहनों नौजवान, दोस्तों, पत्रकार भाईयों, सम्मानित पत्रकार भाईयों, सबसे पहले, मैं अपने नेता मानी अखिलेश यादोजी का, मानी प्रोफेसर सहाब का, और समाजवादी पार्टी के राश्टी नेतोतों का, राजी नेतोतों का, और इस प्रतिनित सम्मेलन में आए हुए सभी डेलिगेट्ष का, इस प्रदेश के समाजवादी विचार धारा के सभी, सम्मानित भाई बहनों का, हार्दी का अभार विक्त करता हो, कि मुझे समाजवादी पार्टी का पुने अद्वेक्ष बनाया गया, और ये विशाल प्रदेश के संगठन की जिम्मेदारी, मेरे उपर विश्वास किया गया, कि मैं कारकरताओं की भाउनाओं के अनरूप और पार्टी की नीतियों रीतियों के अनरूप काम करूँ, हम अपने चालिस वरस के राजनेतिक जीवन में, चाहे चौधरी चरन सिंग्जी हो, मानी मुलाइन सिंग्ज यादो जी हो, या आज मानी अखिलेश यादो जी हो, हमने सदयों अपने नेतुत की भाद को माना, और जो भी काम मुझको दिया गया, उसको मैंने अनुसासन के साथ काम करने का काम किया, और आपने हम जैसे छोटे घरों में पैदा माने होने वाले किसानों के नौजवानों को समाजवादी आंदोलन में, इतने बड़े ओदे पर आपने चुना, या मुझे बनाया, मैं और मेरा परिवार आपका जिन्दी के बाराभारी रहेगा, मैं अपने सभी समाजवादी पार्टी कार करता हूँ का भी मैं आभार बिक्त करता हूँ, और साथियों, आज के इस सम्मेलन में हमारे विविन साथियों ने, इस सम्मेलन को सजाने सवरने, सुब्यवस्तित करने में बहुत बड़ा योगदान दिया गया है, जानकारी सभी को है, कि बहुत ही अल्फ समय में ये समाजवादी पार्टी का राज्य सम्मेलन और कल होने वाला राश्टिय सम्मेलन, बहुत कम सूचना पर, इतना शानदार किया गया मानी राश्टिय अद्धजी के निर्देश पर, चाहे वो लखनव के दिला महानगर के इकाई के अद्धेक्शों, चाहे हमारे जिले लखनव के नेता लोग हो, या कार करता साती हो, या हमारे फ्रंटल संगेटों के निमार्तमान पदादिकारी हो, या डेलिगेट्शों, जिन लोगों ने इस सम्मेलन को ब्योस्तित कराने में सयोग दिया है मैं उन सभी का अभार्वित करता हूँ और उनका धन्यवाद करता हूँ और आप सबसे यह नोग करता हो कि कल राश्टी सम्मिलन है और राश्टी सम्मिलन में राश्टी प्रतिनी दियाएंगे और आप से भी लोग जिस अनसासन के साथ आज इस सम्मिलन में आए है उसी अनसासन के साथ और उससे भी बढ़कर कल हम सब को राश्टी सम्मिलन में उत्तरपदेश के डेलिगेट्स के हों उनको सहीव दोने का काम करना होगा और आज मैं खुशी के साथ ये बताना चाहता हो कि इसकी बेवस्ता में जाए भोजन की हो आवास की हो सारी बेवस्ताओं को हमने राश्टियत दैचियम के निद्रेश पर उसको पूरा का पूरा कराने का काम किया है मैं आप सभी का स्वागत करता हो आए हुए प्रतनिद्यो का जो लोग अब यहां नहीं हैं अपने आवासों के लिए वो बाहर गए हैं उनका भी मैं धन्यवाद करते हुए आज इस सम्मेलन के समापन की घोशना करता हो